Hello and welcome everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PareekshaBaaz पर। तो गाइस, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल के बारे में। अब ये आर्टिकल था क्या? Empower the guardians of the earth, do not rob them. The Hindu newspaper में, ठीक है, वर्ल्ड Earth डे पर यह आर्टिकल आया। अब ये आर्टिकल बेसिकली है किस चीज से रिलेटेड या फिर आप इसे कहां पर जोड़ सकते हो। देखो, इसमें कंजर्वेशन की भी बात की गई है, इसमें जो इंडिजिनस कम्युनिटीज हैं उनके राइट्स की भी बात की गई है। इस आर्टिकल में अगर आप देखोगे तो इसमें यह भी चर्चा की गई है कि किस तरीके से डेवलपमेंट और एनवायरमेंटल कंजर्वेशन एक दूसरे के ऑपोजिट हैं, ठीक है, और कैसे हम एक ऐसे रास्ते पर चल पड़े हैं जहां पर जब भी हम डेवलपमेंट की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं हम एनवायरमेंट का नुकसान कर बैठते हैं, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें इसमें जो है वो कवर की गई। अब चलते कि कॉन्टेक्स्ट है क्या। देखो, कॉन्टेक्स्ट ये है कि अगर आप इंडिया में देखोगे तो हमारा जो अंडमान एंड निकोबार है, ठीक है, अंडमान एंड निकोबार आप सब लोग जानते हो कि यूनियन टेरिटरी है। अब अंडमान निकोबार को जो 10 डिग्री चैनल है वो दो पार्ट्स में डिवाइड करता है, अंडमान ग्रुप और निकोबार ग्रुप। तो जब आप इसमें निकोबार ग्रुप में आते हो ना, तो निकोबार ग्रुप में लिटिल निकोबार के पास में, लिटिल निकोबार एक आइलैंड है, उसके पास में कई सारे छोटे छोटे आइलैंड्स हैं। लगभग आप यहां पर देखोगे तो सात आइलैंड्स की बात हो रही है, ठीक। हालांकि वो सारों के सातों आइलैंड्स जो हैं वो अनइनहेबिटेड हैं, मतलब वहां पर पॉपुलेशन नहीं मिलती। लेकिन उन आइलैंड्स को अगर आप देखोगे तो वहां पर उस इलाके में, यानी कि लिटिल निकोबार पर, ग्रेट निकोबार पर, इन सब आइलैंड्स पर रहने वाली जो पॉपुलेशन है, जो लोग हैं, वो उन सब आइलैंड्स को क्या करते हैं, यूज करते हैं, उनका उपयोग करते हैं। और साथ ही साथ उन आइलैंड्स पर एक तरीके से आप कह सकते हो कि ट्रेडिशनल राइट्स हैं, उनके पारंपरिक अधिकार हैं, ठीक है। तो यहां पर इस, इस आर्टिकल में जो चर्चा हुई है वो बेसिकली दो तीन आइलैंड्स के बारे में हुई है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखो, अगर आप देखोगे अंडमान निकोबार आर्चिपेलागो में वहां पर सात छोटे छोटे आइलैंड्स हैं, ठीक। गवर्नमेंट ने उन्हें कह रखा है कि भाई अनइनहेबिटेड, मतलब आबादी नहीं मिलती यहां पर। लेकिन उस इलाके में रहने वाली जो इंडिजिनस कम्युनिटीज है, जो वहां के स्थानीय लोग हैं, उनको अगर आप देखोगे तो उनके लिए वो आइलैंड्स जो है वो उनके लाइफ का, उनके जीवन का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, एक इंटीग्रल पार्ट है, ठीक। ऑफिशियली इन आइलैंड्स का अगर आप नाम देखोगे तो मैरो है और मेंचल है, मैरो एंड मेंचल। लेकिन अगर आप लोकल्स के लैंग्वेज में देखोगे तो इसे पिरुई कहा जाता है और पिंगेयाक कहा जाता है, पिरुई एंड पिंगेयाक। कौन कहता है? तो यहां पर देखोगे वो जो लोग हैं उन्हें कहते हैं पायु, ठीक है। ये कहां पर है? सदर्न निकोबारीज लोग।
यानी कि आप कहोगे कि जो निकोबार आइलैंड्स है ना, उसमें जो दक्षिणी हिस्से में जो लोग रहते हैं सदर्न निकोबारीज, उन्हें क्या कहा जाता है? पायु, ठीक है। तो वो मेरो आइलैंड को क्या कहते हैं? पेरुई कहते हैं, और मेंचाल को क्या कहते हैं? पिंगयाक कहते हैं, ठीक। अब ये जो लोग हैं पायु लोग, इनके ट्रेडिशनल राइट्स, इनके पारंपरिक अधिकार हैं अगर उन द्वीपों की बात करोगे तो। तो अब जरा यहां पर इस मैप में आप लोगों को मैं दिखा दूं, देखिए ये आप देखोगे ग्रेट निकोबार आइलैंड है जो कि निकोबार ग्रुप का सबसे बड़ा आइलैंड है, ठीक। इससे थोड़ा सा नॉर्थ में देखोगे तो यहाँ पर ये आपको लिटिल निकोबार मिल जाएगा, जस्ट ग्रेट निकोबार के नॉर्थ में। यहाँ पर लिटिल निकोबार के ईस्ट में देखोगे तो ये मेंचाल आइलैंड है, और इधर थोड़ा सा नॉर्थ में देखोगे ना यहाँ पर तो ये मेरो आइलैंड है। तो बात किसकी हो रही है? मेरो की हो रही है, मेंचाल की हो रही है, लिटिल निकोबार, ग्रेट निकोबार की हो रही है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अब अगर हम आगे बढ़ें तो जो मेंचाल आइलैंड है ना, उस मेंचाल आइलैंड को वहां के लोग एक तरीके से आप कहोगे पूजते हैं, वो उनके लिए पवित्र है, ठीक है, उसका उपयोग भी करते हैं और उसकी सुरक्षा भी करते हैं, और उसे पिंगयाक कहा जाता है। पिंगयाक मतलब वो मानते हैं कि वहां पर एक आत्मा है जो कि रिजाइड करती है, जो कि रहती है, और वहां के लोग किसी भी प्रकार के संसाधनों के ओवर एक्सप्लॉयटेशन को रोकते हैं कि नहीं, यहां पर जो भी संसाधन हमें मिलते हैं उनका बहुत ज्यादा दोहन नहीं किया जाएगा और वहां के पारिस्थितिक तंत्र को नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा। मेरो की अगर बात करोगे तो मेरो में भी सेम उनके बिलीफ्स हैं, यानी कि वहां पर भी देखोगे स्पिरिचुअल बिलीफ्स हैं, आध्यात्मिक चीजें हैं, आप देखोगे धार्मिक तरीके से वो लोग उससे जुड़े हुए हैं, तो उसकी भी पूरी तरीके से सुरक्षा करने का काम जो लोकल कम्युनिटीज हैं, जो स्थानीय लोग हैं, वो करते हैं। अब मेरो और मेंचाल को देखोगे तो उन्हें मैनेज कौन करता है? वहां की जो कम्युनिटी एल्डर्स हैं, यानी कि वहां के जो समुदाय हैं, उनके जो बड़े बूढ़े लोग हैं ना, वो उसकी सुरक्षा करते हैं, ठीक, और पूरी कोशिश करते हैं कि उस आइलैंड के जो रिसोर्सेज हैं उन रिसोर्सेज की प्रोटेक्शन हो पाए, उनकी सस्टेनेबिलिटी इंश्योर की जा सके, ठीक। अब चलते हैं मेन मुद्दे पर कि आखिर हुआ क्या, क्यों ये सारी चीजें न्यूज में है। देखो होता क्या है, मई दो हज़ार बाईस, मई 2022 में अंडमान निकोबार का जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसने इन इंडिजिनस लोगों के राइट्स, ठीक है, इनके जो अधिकार हैं, इनकी जो ओनरशिप है, इनका जो मैनेजमेंट है, उसको देखे बिना मई 2022 में अंडमान निकोबार एडमिनिस्ट्रेशन ने तीन पब्लिक नोटिसेस रिलीज किए और उन नोटिसेस का ऑब्जेक्टिव क्या था कि तीन वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज वहां पर बनाई जाएंगी। ठीक, कौन कौन सी wild life sanctuary? Marrow island पर बोला गया भाई कोरल सेंचुरी बनाई जाएगी, प्रवाल अभ्यारण्य बनाया जाएगा। मेंचाल द्वीप पर कहा गया मेगापोड सेंचुरी बनाई जाएगी, मेगापोड एक बर्ड होती है, एक पक्षी होता है, तो मेगापोड अभ्यारण्य की बात हुई। और लिटिल निकोबार आइलैंड पर leather back turtle sanctuary, leather back turtle जो होता है उसके संरक्षण के लिए अभ्यारण्य। ये देखिए मेगापोड बर्ड की अगर बात करोगे तो मेगापोड बर्ड ये है, लेदर बैक टर्टल अगर आप देखोगे तो ये है आपका, इनके संरक्षण की बात होती है। अब आप कहोगे तो इसमें समस्या क्या है भाई? लिटिल निकोबार पर अगर बोल दिया गया कि लेदर बैक टर्टल के प्रोटेक्शन के लिए सेंचुरी बनाई जाएगी, ठीक है, या फिर मेंचाल पर बोल दिया गया कि भाई मेंचाल पर मेगापोड के संरक्षण के लिए बनाया जाएगा, मैरो पर बोल दिया गया कोरल के संरक्षण के लिए बनाया, तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब आगे क्या होता है कि मिड जुलाई में आकर के अंडमान निकोबार एडमिनिस्ट्रेशन ने इशू किया एक और ऑर्डर, और उन्होंने क्या इशू किया, क्या ऑर्डर दिया? उन्होंने बोला देखो हमने कहा था भाई, हमने कहा था यहां पर सेंचुरी बनाएंगे, और सेंचुरी बनाने में ये चीज होती है कि अगर किसी के अधिकार हैं, कुछ राइट्स हैं, तो वो लोग अपनी कंसर्न लेकर के पहुंचे। उन्होंने कहा कि हमारे पास इस तरीके की कोई चीज नहीं आई, मतलब ये जो आइलैंड्स हैं, ये जो इलाके हैं, इनके आसपास को जो पानी है उसे कोई क्लेम नहीं कर रहा है। ठीक, तो मतलब ये हो गया कि इन सब इलाकों में कोई इंडिविजुअल राइट्स नहीं है, जहां जहां पर सेंचुरी बनाने की बात की जा रही है वहां पर लोगों के अधिकार नहीं है। और बोला गया कि जब ये सेंचुरीज बन जाएंगी ना तो ये सब इलाके जो हैं वो रेस्ट्रिक्टेड कैटेगरी में आ जाएंगे, मतलब यहाँ पर फिर ये लोग जो है वो जा करके कुछ काम धाम नहीं कर सकते, ठीक है, नेशनल इंटरेस्ट में ऐसा बोला गया। अब बात ये है कि लगभग 1200 सदर्न निकोबारीज जो हैं वो पटाई तकारू यानी कि ग्रेट निकोबार आइलैंड जो उस पर रहते हैं, और पटाई तभी यानी कि लिटिल निकोबार आइलैंड पर रहते हैं, तो मतलब लोग तो वहां पर रह रहे हैं, लिटिल निकोबार पर भी लोग हैं, ग्रेट निकोबार पर भी लोग हैं, हालांकि मैरो और मेंचाल पर नहीं है लेकिन उनका यूज करते हैं वो लोग, ठीक। तो अब अंडमान निकोबार एडमिनिस्ट्रेशन ने ना तो इनको इंफॉर्मेशन दिया ना इनसे कंसल्ट किया, बल्कि सीधे सीधे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाने की बात हो गई। अब आगे चर्चा क्या होती है, आगे ये होता है कि अगस्त 2022 में <clears throat> जो लिटिल और ग्रेट निकोबार ट्राइबल काउंसिल है उसने एक तरीके से आप कहोगे अंडमान निकोबार एडमिनिस्ट्रेशन को भी बोला, जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट है, फॉरेस्ट और क्लाइमेट चेंज है, उसको भी बोला, अपनी कंसर्न्स बताएं कि भाई आप यहाँ पर अगर इस तरीके की रेस्ट्रिक्शंस इंपोज कर दोगे तो जो लोग यहाँ पर रह रहे हैं वो अपना सर्वाइवल कैसे करेंगे, ठीक। हालांकि अंडमान निकोबार एडमिनिस्ट्रेशन ने अक्टूबर 2022 में फाइनल नोटिफिकेशन निकाल दिया और पूरे के पूरे मैरो आइलैंड को, पूरे के पूरे मेंचाल आइलैंड को वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर कर दिया। और साथ ही साथ अगर आप बात करोगे लिटिल निकोबार की, जो कि 140 स्क्वायर किलोमीटर का आइलैंड है, उसके भी लगभग 13-14 स्क्वायर किलोमीटर एरिया को वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर कर दिया गया। तो आप कहोगे ठीक है चलो कोई बात नहीं भाई, कंजर्वेशन की तो बात हो रही है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट द पॉइंट इज कि मैरो और मेंचाल का सिलेक्शन किस लिए किया गया? भाई मैरो का सिलेक्शन किया गया कि कोरल रीफ्स का प्रोटेक्शन किया जाएगा, मेंचाल का सिलेक्शन किया जाएगा कि मेगापोड बर्ड्स को प्रोटेक्ट किया जाएगा। बट दिक्कत यह है कि मेंचाल आइलैंड की अगर बात करोगे तो वहां पर बहुत ज्यादा मेगापोड बर्ड्स मिलती नहीं है, तो आप संरक्षण किस चीज का करोगे जब वो चीज मिलती नहीं वहां पर, तो संरक्षण किस बात का, ठीक है। और वैसे ही अगर आप देखोगे कि मैरो आइलैंड की बात की जाए तो मैरो आइलैंड के आसपास बहुत ज्यादा कोरल्स भी नहीं है, प्रवाल भी नहीं है। तो अगर बात ये आ रही है कि भाई हम प्रवालों का संरक्षण करना चाह रहे हैं तो वहां पर फिर प्रवाल मिलने भी तो चाहिए, ठीक है, ये चीज आ गई। अब इंटरेस्टिंग ये है कि ये सारे के सारे डेवलपमेंट्स जो हो रहे हैं अंडमान निकोबार में, उसी के साथ साथ एक और डेवलपमेंट वहां पर चल रहा है। देखो सबसे पहली चीज आप ये समझिए कि ग्रेट निकोबार जो है ना आपका, वो एक यूनेस्को रिकॉग्नाइज्ड बायोस्फीयर रिजर्व है, यानी कि पूरा का पूरा आइलैंड जो है वो एक बायोस्फीयर रिजर्व है, यूनेस्को रिकॉग्नाइज्ड, ठीक। इस बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, Galathea Bay wildlife sanctuary. अब गवर्नमेंट ने किया क्या, इस Galathea Bay wildlife sanctuary को डी नोटिफाई कर दिया। नोटिफाई करने का मतलब होता है डिक्लेयर करना, डी नोटिफाई करने का मतलब हटा देना, भैया अब ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी नहीं रही। और यहां पर बहत्तर हजार करोड़ के एक मेगा प्रोजेक्ट की बात की जा रही है कि यहां पर क्या बनाया जाएगा, एक तरीके से आप कह सकते हो पोर्ट बनाने की बात हो रही है। बहत्तर हजार करोड़ इन्वेस्टमेंट करके यहां पर पोर्ट बनाने की बात हो रही है। अब ये सब है कहां पर? आप अगर ये वाला इलाका देखोगे ना, ये वाला जो इलाका है ये आपका गलाथिया बे है, ठीक, ये पूरा आपका ग्रेट निकोबार आइलैंड है, यहाँ पर गलाथिया बे है और यहाँ पर एक इंटरनेशनल कंटेनर ट्रांसशिपमेंट टर्मिनल की बात हो रही है, यानी कि एक तरह से पोर्ट बनाने की बात हो रही है। यहाँ पर देखोगे ये पड़ोस में आपका इंदिरा पॉइंट है जो कि हालांकि डूब चुका था सुनामी में, ठीक, गलाथिया बे। अब बात यह है कि जब आप कंजर्वेशन एरियाज की बात करते हो और ऐसे कंजर्वेशन एरियाज जो कि एक्सक्लूजनरी है, मतलब वहां से लोगों को आप हटा दे रहे हो पूरी तरीके से कि लोगों का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा, तो कोई उसमें समस्या वाली बात नहीं है। बट द पॉइंट इज कि आप कंजर्वेशन एरियाज बनाते कहां पर हैं? जहां पर बायोडाइवर्सिटी का कोई नुकसान हो रहा हो, जहां पर बायोडाइवर्सिटी का कोई लॉस हो रहा हो। हाँ, कोई एरिया बायोडाइवर्सिटी रिच रीजन है, ठीक है, आप वहां पर कंजर्वेशन एफर्ट्स कर सकते हो, बट कंजर्वेशन भाई करते तो तब है जब कोई खतरा हो, कोई नुकसान हो। जिन एरियाज को आपने प्रोटेक्टेड एरियाज डिक्लेयर किया वहां पर तो पहले से ही बायोडाइवर्सिटी फ्लरिश कर रही है, वहां पर जो इंडिजिनस कम्युनिटीज रहती हैं वो लोग ही खुद से प्रोटेक्ट कर रहे हैं। बट इसको कैसे देखा जा रहा है? इसको देखा जा रहा है कि जो सेंचुरीज डिक्लेयर की गई हैं ये एक तरीके से इस मेगा प्रोजेक्ट का कवर अप है, ठीक है। अब कवर अप कैसे मानोगे भाई? आप कहोगे ये बात कैसे की जा रही है? देखो, इस मेगा प्रोजेक्ट को बनाने के लिए लगभग 10 लाख एवरग्रीन फॉरेस्ट ट्रीज को काटा जा रहा है, 10 लाख एवरग्रीन फॉरेस्ट ट्रीज। इसके अलावा देखोगे गलाथिया बे के आसपास जो कोरल रीफ्स मिलती है उन कोरल रीफ्स को हटाया जाएगा, उनका डिस्ट्रक्शन होगा, उनका विनाश होगा। इसके अलावा देखोगे यहां पर गलाथिया बे के एरिया में जो लेदरबैक सी टर्टल्स की जो नेस्टिंग साइट्स है ना, उन नेस्टिंग साइट्स को बर्बाद कर दिया जाएगा, उनको डिस्ट्रॉय कर दिया जाएगा। इसके साथ साथ आप देखोगे कि जो निकोबार मेगापोड्स हैं, जिस पक्षी के कंजर्वेशन की बात हो रही है, उन मेगापोड्स के नेस्टिंग साइट्स हैं, उनका डिस्ट्रक्शन होगा इस प्रोजेक्ट के चक्कर में, ठीक है। और साथ ही साथ देखोगे बहुत सारे क्रोकोडाइल्स की भी डेथ वहां पर हो सकती है। इसके साथ साथ अगर आप देखोगे कि जो इंडिजिनस ग्रेट निकोबारी पीपल हैं, जो उस इलाके में रहते चले आए हैं, ठीक है, सुनामी के टाइम पर उनका जो होमलैंड था वो डिस्ट्रॉय हो गया था। अब इस इलाके में अगर आप ये प्रोजेक्ट एस्टैब्लिश कर देते हो, कंस्ट्रक्ट कर देते हो, तो इसका मतलब अगर वो लोग सोचेंगे कि भाई वो वहां पर वापस लौट करके चले जाएं तो वो पॉसिबल नहीं है। साथ ही साथ देखोगे शॉम्पेन, शॉम्पेन ट्राइब जो कि एक पीवीटीजी है, पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल ग्रुप है, इस ग्रुप का अगर देखोगे तो कई सारे सेटलमेंट्स जो हैं उनको डिस्ट्रॉय किया जा रहा है इस प्रोजेक्ट के चक्कर में, ठीक है। तो ये जो प्रोजेक्ट यहां पर लग रहा है, एक तरीके से आप कहोगे कि ये इसको कवर अप करने के लिए, इसका नुकसान कवर अप करने के लिए आ, क्या किया जा रहा है, जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं वो बनाई जा रही हैं। और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज कैसी हैं? एक्सक्लूजनरी हैं कि भाई इन आइलैंड्स को, जिन आइलैंड्स को पहले से वो लोग इस्तेमाल करते चले आ रहे थे, अब उन आइलैंड्स पर वो लोग जो है उसका यूज नहीं कर सकते, ठीक है। अब ग्लोबली हमें ये चीज देखने को मिलती है कि जो गवर्नमेंट्स है ना, वो इंडिजिनस लोगों को क्या करती हैं, जहां पर वो हजारों सालों से रहते चले आ रहे हैं उनको वहां से हटा दिया जाता है, उनके जो एंसेस्ट्रल लैंड्स हैं वहां से हटा दिया जाता है, कभी डेवलपमेंट के नाम पर, कभी नेशनल इंटरेस्ट के नाम पर, कभी कंजर्वेशन प्रोजेक्ट्स के नाम पर, ठीक है। सेम चीज यहाँ पर भी हमें देखने को मिल रही है कि जो एरियाज ऑलरेडी प्रोटेक्टेड हैं, जिन इलाकों को इंडिजिनस कम्युनिटीज खुद से प्रोटेक्ट कर रही हैं, उन्हें दोबारा से आपको कोई कंजर्वेशन स्टेटस देने की रिक्वायरमेंट नहीं थी। दूसरी चीज, जहां पर सच में कोरल रीफ्स मिल रही हैं, जहां पर सच में आप देखोगे लेदर बैक टर्टल्स हैं या फिर मेगापोड बर्ड्स हैं, उनकी नेस्टिंग साइट्स हैं, उन इलाकों को डिस्ट्रॉय किया जा रहा है एक प्रोजेक्ट के उस पर। तो इसीलिए मैंने कहा था देखो ये बात किसकी है कि इंडिजिनस लोगों के राइट्स यहाँ पर आ जाते हैं, ये बात किसकी, कंजर्वेशन एफर्ट्स यहाँ पर आ जाते हैं, यहाँ पर आप देखोगे जो डेवलपमेंट और एनवायरनमेंट का कॉन्फ्लिक्ट है वो यहाँ पर आ जाता है। और अल्टीमेटली पॉइंट ये आता है कि जिन लोगों को हम लोग कहते हैं ना ये तो आदिम जनजातियां हैं, तो आदिम जो टर्म है ना, प्रिमिटिव जो ट्राइब्स है, वो प्रिमिटिव, आप उन्हें बैकवर्ड मत समझिए। आदिम को आप ये मत समझिए कि वो बहुत पिछड़े हैं। आदिम का मतलब है, प्रिमिटिव का मतलब है कि वो इस धरती पर हम लोगों से अगर तुलना करोगे ना तो बहुत पहले से रह रहे हैं। वो इस प्रकृति को, इस नेचर को, इस एनवायरनमेंट को हम लोगों से शायद बहुत ज्यादा बेहतर तरीके से समझते हैं। अगर उन लोगों की बात करोगे तो सही मायने में वो इस पृथ्वी के संरक्षक हैं, Guardians हैं, ठीक है। और इसीलिए हमें उन्हें रिस्पेक्ट देना चाहिए, उनके जो एंसेस्ट्रल राइट्स हैं उनको रिकॉग्नाइज करना चाहिए, उनको रिस्पेक्ट करना चाहिए। और जो उनके तौर तरीके हैं, जिस तरीके से वो पर्यावरण के साथ, एनवायरनमेंट के साथ एकदम आप कहोगे सामंजस्य बना करके रहते हैं, एक फ्रेंडली रिलेशन होता है, उसी तरीके से रिलेशन बना करके क्या हम भी इस अर्थ पर रह सकते हैं, ये चीजें हमें सीखने वाली हैं। तो ये सारी चीजें इस आर्टिकल से हमें मिलती हैं। पूरी का पूरा, अ, जो डिस्कशन था वो हम लोगों ने किया। लास्ट में आप लोगों को बता दूं, देखिए हमारा जीएस का फाउंडेशन कोर्स चल रहा है प्रीकम मेंस का, ठीक है, जिसमें आपकी थर्सडे, फ्राइडे और सैटरडे ज्योग्राफी की क्लास आती है। रात को आठ बजे ज्योग्राफी क्लास हमारी मिलेगी। पॉलिटी की क्लास देखोगे तो ये आपकी मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे, तीन दिन पॉलिटी की क्लास चल रही है। ये भी टाइमिंग आपकी आठ बजे रहती है। तो आप हमारे जीएस फाउंडेशन कोर्स से जरूर जुड़िए, जहां पर पूरा डिटेल में आपको सारी चीजें जो है वो पढ़ाई जा रही हैं। लास्ट में आपको बता दूं, ये हमारे इंस्टाग्राम हैंडल का क्यूआर है, यहाँ पर आप हमें इंस्टा पर फॉलो कर लीजिए। ये हमारा Telegram चैनल का क्यूआर है, तो Telegram पर आपको ये जो पीडीएफ है ये आपको Telegram पर मिल जाएगा। अंत में आप लोगों से कहूंगा, अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर जरूर करिएगा, कमेंट सेक्शन में अपनी फीडबैक जरूर बताइएगा, ओके। और जितने भी लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, डू सब्सक्राइब इट। तो आप लोगों से मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, thank you so much everyone. जय भारत, जय हिंद।